हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका special kitchen9 में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके सामने मकई की बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल यूनिक सी रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। आप हमेशा मार्केट से मकई को लाते होंगे तो कभी इसे स्वीट कॉर्न चाट बनाते होंगे, कभी इसे आप पका के खाते होंगे या कभी आप भुट्टे का किस बना के खाते होंगे। तो आज मैं बिल्कुल ही यूनिक सी रेसिपी आज आपको बताने वाली हूँ और इसे मैंने बनाया है बिल्कुल ही घर के ही सामानों से, जिससे खाने का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगी इस रेसिपी को। अगर एक बार आपने बना लिया तो काफ़ी टेस्टी होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को जो काफ़ी टेस्टी होने वाली है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिए हैं, ये देखिए आप देख सकते हैं मैंने लिए हैं इसमें टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन और ये थोड़े से मैंने लिए हैं मलाई। मलाई से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और बिल्कुल ही लाजवाब बनती है। तो इसके लिए पहले ले लेने हैं आपको भुट्टे। ये देखिए अगर आपके पास स्वीट कॉर्न हो तो बहुत ही अच्छे हैं, नहीं तो आप दूधी वाले जो मकई होते हैं बिल्कुल मीठे वाले आप उसे ले लेने हैं। और इसे ये देखिए गोले गोले में आपको कट्स कर देने हैं। ये छोटे छोटे आकार में आपको गोले गोले में कट्स कर लेने हैं। और मकाई को पहले चेक कर ले कि वो बिल्कुल फ्रेश रहने चाहिए, तभी आपके ये मकई की जो रेसिपी है वो काफ़ी टेस्टी बनेगी। ये देखिए मैंने इसी तरह से गोले कट्स कर लिए हैं और ये जो साइड के पोर्शन थे मैंने उसे निकाल दिया है। तो एक भुट्टे की मैं आज बनाने वाली हूँ और दो भुट्टे ये मेरे थोड़े हार्ड है इसलिए मैं इसे यूज नहीं करूँगी। और ये मेरे स्वीट कॉर्न है वो काफ़ी टेस्टी है। तो चलिए आगे की तैयारी कर लेती है। सबसे पहले आपको लेना है एक प्रेशर कुकर। कुकर को अच्छे से धो के साफ कर लेने हैं। और ये देखिए मैंने भुट्टे को गोल गोल आकार में कट्स किया है। सभी भुट्टे को मैं अच्छी तरह से डाल दूंगी इसी में। ये देखिए जितने भी भुट्टे हैं मैंने एक भुट्टे का बनाया है, पाँच से छः पीस होंगे ये। इजीली आपको सभी प्रेशर कुकर में डालने हैं। और ये है मेरे पास प्याज। ये देखिए मैंने बड़े साइज के एक प्याज लिए थे, उसे मैंने आधा कट्स करके डाला है। अगर आप छोटे साइज के प्याज ले रहे हैं तो एक डालें। और पाँच से छः मैंने डाले हैं लहसुन की कलियाँ और फिर मैंने लिए हैं दो टमाटर। टमाटर डालने के बाद आपको डालने हैं दो हरी मिर्च और इसमें डालना है स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हल्के से आपको पानी लेने हैं और इसमें डाल देने हैं। लगभग एक सीटी आने तक पकाना है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं लेना है। यही पानी का यूज हम लोग बाद में भी करेंगे। तो एक सीटी आ चुकी है ये देखिए, और मैं इसे खोल कर अब दिखा रही हूँ प्रेशर कुकर को। ये देखिए अच्छी तरह से, बिल्कुल ही अच्छी तरह से पक चुके हैं और टमाटर भी काफ़ी अच्छी तरह से पक चुके हैं और ये जो प्याज भी है अच्छी तरह से गल चुकी है। इस पानी को बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, इस पानी का आगे यूज करना है। तो चलिए अब ये जो मसाले हैं उसको मैं निकाल लेती हूँ एक बर्तन में। सभी को भुट्टे वुट्टे अगर जितने भी है, मकाई और प्याज वगैरह जितने भी डाले थे सभी को मैं निकाल लिया है। और क्या करना है, इसमें से जो टमाटर है और धनिया है और मिर्ची है उसे मैं अलग निकाल लूँगी ताकि इसे मैं एक अच्छी तरह से पेस्ट बना सकूँ। ये देखिए टमाटर मैंने निकाल लिए हैं। सभी जितने भी है भुट्टे को छोड़ के सभी को आप इसी तरह निकाल ले और आगे की तैयारी कर लेते हैं। ये देखिए सभी को निकाल लिया है मैंने और ये भुट्टे अलग है और पानी भी अलग है। तो चलिए अब एक मिक्सर लेना है और मिक्सर में इसे डाल के अच्छी तरह से फाइन पेस्ट बना लेना है। इसमें हल्के से पानी डालना हो तो डालें, नहीं तो ईजिली बन जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है भुट्टे के लिए। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए मैंने यूज किया है इसमें गरम मसाला। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए खड़े वाले मेरे पास गरम मसाले हैं, दो मेरे पास इलायची है, लौंग है, जावित्री है और पत्थर के फूल है। गरम मसाले में जितने भी सामग्री आते हैं आप सभी को ले लेने हैं। और ये देखिए मैंने एक मोटे वाली लेयर की कढ़ाई ली है और उसमें मैंने डाला है सरसों के तेल। आप चाहे तो रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं। और फिर मैंने उसमें डाला है दो तेज़पत्ता और ये जो गरम मसाले के जो मैंने निकाल के रखे थे सभी को उसमें डाल दे और अच्छी तरह से पकने दे। ये देखिए लगातार एक से बार दो बार मैंने अच्छी तरह से चलाया है, अच्छी तरह से पक चुके हैं। गरम मसाले की बहुत ही मीठी स्मेल आ रही है। अब मैं ये जितने भी पेस्ट बनाया है मैं अब इसमें सभी को डाल दूँगी और अच्छी तरह से आपको फ्राई कर लेने। ये देखिए पेस्ट को सभी को डाले हैं मैंने और हल्का सा पानी यूज किया, ज़्यादा पानी यूज नहीं करना है। ये देखिए और अच्छी तरह से इसे लगातार आपको फ्राई करते रहना है। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि आगे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। और इसी बीच मैंने डाला है हल्का सा नमक, क्योंकि पहले भी मैंने ऑलरेडी इसमें नमक डाल चुका है और पानी मैं उसी को यूज करूँगी, इसीलिए आपको सोच के डालना है। और आधा चम्मच मैंने डाला है हल्दी पाउडर और दो चम्मच डालना है आपको जीरे के पाउडर। ये देखिए जीरे के पाउडर है, ये दो चम्मच लगभग मैंने डाला है। और और आधा चम्मच आपको डालना है काली मिर्च का पाउडर। और उसके बाद आपको डालना है, ये देखिए मैंने काश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है, एक चम्मच मैंने काश्मीरी लाल मिर्च लिए हैं। आपके पास अगर नॉर्मल वाले हैं तो थोड़े कम डालें। और फिर मैंने डाला है धनिया का पाउडर। ये देखिए लगातार आपको एक चम्मच मैंने डाला है धनिया का पाउडर और दो चम्मच जीरा का पाउडर। ये रहेगी मसाले की क्वान्टिटी। और लगातार आपको इसको अच्छी तरह से भूनते रहना है। ये देखिए अच्छी तरह से पकाते रहना है लगातार, जिससे इसका कलर चेंज हो जाएगा और बहुत ही अच्छे से महक आने लगेगी। और फिर मैंने डाला है, ये देखिए उबले वाले मेरे पास स्वीट कॉर्न थे, मैंने उसे यूज किया है। अगर आप उबाल के रखे हैं तो आप उसे भी डाल दें और अच्छी तरह से मिक्स कर ले। सभी को मिक्स करते हुए लगातार आपको चलाते रहना है, इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा और अच्छे से बिल्कुल ही मिक्स करना है। और ये है मेरी मलाई, ये देखिए एक दिन की मेरी फ्रेश मलाई थी, उसे मैंने अच्छी तरह से घोल लिया है और इधर मसाले भी मेरे अच्छी तरह से भून चुके हैं। ये देखिए लगातार आपको चलाते हुए अच्छी तरह से मसाले को भूनना है। और ये देखिए मसाले बहुत ही परफेक्ट हमारे भून चुके हैं, तेल अलग हो रहा है और मसाले अलग हो रहे हैं। इसी बीच आपको क्या करना है, जितने भी स्वीट कॉर्न है पानी सहित आपको इसमें डाल देने हैं। सभी स्वीट कॉर्न को डाल के गैस की फ्लेम की थोड़ी सी लो कर देनी है और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करने हैं। लगातार आप इसे मिक्स करें और ये देखिए एक से दो उबाला आने तक इसे अच्छी तरह से आपको पकाते रहना है। एक से दो उबाला आ चुके हैं। अब चलिए चेक करते हैं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ऑथेंटिक और बिल्कुल ही यम्मी फ्लेवर वाली हमारी कॉर्न की ये रेसिपी तैयार हो चुकी है। तो क्या आपने कभी ऐसी corn की रेसिपी बनाई है? अगर आपको इसे और भी टेस्टी बनाना है तो इसमें मैंने ऐड किया है, ये देखिए चार चम्मच मैंने लिए हैं मलाई के। इससे जो ग्रेवी है वो काफ़ी टेस्टी बनती है। आप भी इस मलाई को ज़रूर डालें और अगर फ्रेश मलाई हो तो उसे भी आप डाल सकते हैं, उससे और भी अच्छा फ्लेवर निखर के आता है। ये देखिए और लगातार चलाते हुए इसकी ग्रेवी आपको जितनी रखनी है आप उसी के हिसाब से यूज कर सकते हैं। तो कैसी लगी आज की हमारी ये स्वीट कॉर्न की बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी, ये हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ आप इसे खाएं और ये जो स्वीट कॉर्न है उसे चूस के खाएं, बहुत ही ऑथेंटिक लगती है और बहुत ही यमी टेस्ट आता है इस रेसिपी का। तो फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।